हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सभी? आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे। तो आज मैं लेके आई हूँ कोनार साग का recipe, जो कि हमारे इधर मिलता है, झारखंड में मिलता है ये। और इसका साग ना बहुत अच्छा, बहुत टेस्टी लगता है ये। तो सीजनली इसी मौसम में ये मिलता है और ये पेड़ पे होता है ये साग। अगर आप लोग तरफ़ होता होगा तो आप जानते होंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं ली हूँ इसे, आधा केजी का है ये साग। और इसे ना हमें मतलब चाकू वगैरह से नहीं काटना है, ना तो इसे इसे पसूल से काटना है, ना चाकू से। हाथों से ही इस तरह करके इसे तोड़ के और इसे लेना है। और इसका डंठल भी जितना दूर तक इसे नाजुक नाजुक आता है ना, जो हाथ से टूट जा रहा है तो ऐसा वो भी ले लेना है। डंठल के साथ ही ये बनता है, बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए मैं डंठल को भी तोड़ रही हूँ जितना दूर तक टूट रहा है। तो सभी को इसी तरह करके बना लेंगे। और जब भी ये पत्ते झड़ते हैं ना ये सीज़न में, और जब नया नया पत्ता उगता है तो उसी को साग बनाया जाता है। तो ये सीज़न में ये होता है और साल भर में एक ही बार मिलता है ये, यही सीज़न में। तो बस इसको इस तरह करके सभी को तोड़ लेंगे हम और इसको धो लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं तोड़ के तैयार कर ली हूँ और ये देखिए मैं डंठल भी डाली हूँ। तो अगर आप सिर्फ़ पत्ते को बनाएँ नहीं तो उतना टेस्टी नहीं लगता है, लेकिन अगर अगर आप इसका डंठल को ही साथ में डाल के बनाएँ तो बहुत अच्छा लगता है ये। तो यहाँ पे देखिए मैं कुकर ली हूँ और साग को जो मैं तोड़ के रखी हूँ उसे धो लेंगे। पहले मैं धो चुकी थी एक बार, लेकिन जब मैं इसे तोड़ी हूँ तो एक बार और धो लेंगे और इसे कुकर में डाल देंगे। तो यहाँ पे मैं सभी को डाल दी हूँ और इसमें एक प्याज डालेंगे जिसे कि बारीक बारीक काट लेंगे, नहीं तो फिर आप रफली चॉप भी कर सकते हैं, ऐसे भी गल जाएगा। और इसे हम एक सीटी लगा लेंगे। तो एक प्याज डाल रही हूँ बड़ा साइज़ का और थोड़ा सा नमक डालेंगे, थोड़ा कम ही डालेंगे, जब इसे पकाएँगे उस वक्त भी हम डालेंगे। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा नमक डालें और एक कप पानी डालेंगे, या फिर छोटा वाला गिलास है उसे एक गिलास पानी डालेंगे और इसे एक सीटी आने तक पका लेंगे। ज़्यादा नहीं सीटी लगाना है, सिर्फ एक सीटी। और इसका गैस है सो हम निकालेंगे नहीं, बस इसी में शांत होने देंगे। यहाँ पे देख सकते हैं ये पक चुका है और इसे ना हम मैश कर लेंगे इसी में कुकर में। आप चाहें तो इसका पानी निकाल सकते हैं, लेकिन पानी में भी इसका बहुत बेनिफिट रहता है, बहुत गुण रहता है, इसलिए हम इसे निकालेंगे नहीं, बस इसी में हम इसे मैश कर लेंगे अच्छी तरह। यहाँ पे देख सकते हैं ये दाल जो मिक्स करने वाला रहता है ना, तो उससे हम इसे मिक्स कर रहे हैं और ये अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। और यहाँ पे गैस पे मैं कढ़ाई चढ़ा दी हूँ और इसमें दो तीन चम्मच मैं सरसों का तेल डालूँगी। अगर आप रिफाइंड खाते होंगे तो आप उससे भी बना सकते हैं। और यहाँ पे मैं चार मिर्च ली हूँ, तो दो हरी मिर्च है और दो सूखे हुए मिर्च है। तो इसमें छौंका लगाएँगे लाल मिर्च से, और जो हरी वाला मिर्च है तो इसे हम इस तरह काट के लंबा लंबा और कुकर में डाल देंगे। इसे हम बारीक नहीं काटेंगे, सिर्फ इस तरह दो भाग में करके और इसको डाल देंगे हम कुकर में।
और ये लहसुन के साथ बनता है, बहुत सारा लहसुन इसमें डाला जाता है तो बहुत टेस्ट आता है और लहसुन से ही इसे पकाया जाता है। तो बस यहाँ पे मैं लहसुन को छील ली थी और इस तरह करके इसे हम बारीक बारीक से कूट लेंगे। और तेल गरम हो गया था, उसमें थोड़ा सा मैं हींग डाली हूँ, एक चौथाई चम्मच, और जो मिर्च है उसे डाल दिए हैं और इसे एक मिनट तक पकने देंगे। और जो लहसुन था उसे हम कूट के इसमें डाल देंगे और इसे हम दो मिनट तक पका लेंगे ताकि इसका कच्चापन थोड़ा दूर हो जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये हो चुका है। तो जो साग था उसे हम अब इसमें डाल देंगे, इसमें ऐड कर देंगे। यहाँ देखिए लहसुन को पूरा लाल नहीं करना है, बस इसका हल्का सा कच्चापन दूर हो जाए। और यहाँ पे देखिए इस तरह करके हम सभी निकाल के साग को डाल दिए हैं। और इसे पानी के साथ ही डालें ताकि जो भी इसमें विटामिन जो है साग का वो इसके अंदर चले जाएँ। और बस एक तो पहले से मैश हो चुका है, बस इसका पानी सोखने तक हम इसे पका लेंगे। इसमें पानी वगैरह नहीं रहने देना है पूरा अच्छी तरह से। और यहाँ पे देखिए थोड़ा सा और मैं नमक डाली हूँ क्योंकि मैं पहले डाल चुकी थी, तो नमक आप स्वाद के अनुसार ही डालें। और इसे ढक के अब नहीं पकाना है, इसे खुले में ही पकाना है और फुल आंच पे पकाना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हल्का हल्का पानी बचा हुआ है, तो इसे भी हमें ख़त्म कर लेना है। तो बस हमारा साग बन के तैयार हो जाएगा। तो है ना कितना आसान और बहुत टेस्टी, और ये सीजनली साग है, सीज़न में एक ही बार बनता है। तो अगर आप लोग तरफ ये साग मिलता होगा कोनार का साग, तो आप इसे ज़रूर से ट्राई करें, आपको बहुत अच्छा लगेगा। हमारे इधर मिलता है झारखंड में ये। तो देख सकते हैं बस ये बन के तैयार हो गया है। तो आप गैस को बंद कर देंगे। तो अगर आप लोग को मेरा ये recipe अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। जो नए दोस्त मेरे चैनल पे आते हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर से दबाएं ताकि आगे जो भी मैं वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो देख सकते हैं कितना खूबसूरत लग रहा है ये साग मेरा, और खाने में बहुत टेस्टी है, चाहे आप इसे चावल के साथ खाएं या फिर रोटी के साथ खाएं।